महरास्ट प्रवास में 18 मार्श 2024 को कुछ मित्रों के साथ सुभा सुभा हम पहुँचे नक्षत्र उद्यान 12 मती में घूमने के लिए अपने TCVT के कारिकरताओं ने सुभा सहर के घूमने आने वाले लोगों को इखटा किया और मेरा आधे गंटे का एक बहुत अच्छा अख्यान यहां करवा दिया उसको यूटूब में प्रस्तुत कर रहा हूँ आप भी सुने सब्सक्राइब कर दो हजार पांस से वहां पर संस्थान है आरोग्यधाम जहां पर दो हजार जड़ी बुडियों का लाईव चित्रन है जैसे यहां पर नक्षत रह वैसे उनके प्रयोग भी मैंने सीखे हैं इतना ही नहीं भारत का जो प्राचीन साहित है व्रक्षाइरवेद उसका भी हिंदी ट्रॉंस हमने करवाया है और जो है कश्यपी क्रशी शोक्ता भगवान परसुराम ने भी एक पुस्तक लिखी परसुराम गीता एसी तेरा पुस्तक है हमने मेरे वेबसाइट में है www.esolife.com मेरा वेबसाइट है और जैसे ख्लिप कार् इस प्रकर्ती में जो भी दिखाई दे रही है ये जो है ये सब छण मतलब ये सब जो है नस्थ होने वाली चीज़े हैं जो भी हम तुम पेड़ को दे सब नहीं नस्थ होता है वो है एनरजी उसको हमारे पुर्वजों ने छंद कहा आज का विज्यान उनको जो है quantum physics कहता है क्या केता है quantum यह स्थिर है और पूरी प्रकर्ती में सारा काम यह quantum पूर्जा यह चंद ही करते हैं यह प्रकर्ती में 96 प्रतिसत कितना मेरी आवाज आप तक पहुँच रही है वह उसका नाम है चंद्रघंटा मेरी आवाज आपकी कानों में जो पहुच रही है उसका उस चंद का नाम क्या है जो चंद्रमा की आकार की तरह जो किसी से टकराने से नाद उत्पन करती है आज के विज्यान ने इसको कहा इलेक्ट्रो मेगनेटिव वेवस ऐसे सारे वेवस हैं इन वेवस को हम सब जो है जानते हैं समस्ते पर सब्दों में व्यक्ष्य निगार यह वेवस के दो प्रकार है एक अच्छी और एक बुरी कान को जो खराब लगे वो जो वेवस निगेटिव है और वो जिससे निकल र निगेटिव है उसके संपर्थ में जो पानी आएगा पानी निगेटिव हो जाएगा यह स्टील का ग्लास और पानी नहीं नीटों मैं वो प्रतेक्ष प्रयोग करके दिखाता मैं दूसरे प्रयोग दिखाता हुआ है वैसी आंखों को जो खराब लगे मोईल की तार्ष की रोसनी आखों को अच्छी लगती कि बुरी खराब लगती तुसकी वेप से निगेटिव है अब ही आमने सारे जो है जो सफेद बल्प लगाएं वाँखों को ठीक नहीं लगते हैं लोजन बल्प जो गाड़ियों में लगे लिए पीले बल्प की रोसनी आखों को तुसका वे अच्छी लगती कि बुरी बुरी लगती तुसका वेप से निगेटिव है और जहां से वो दुर्गंद निकल रहे वो सड़ा हुआ है अब जो सड़ी हुई चीज है वहां कोई भी अच्छे जीव पैदा नहीं होंगे सहर का सड़ा नाला मक्ही मच्छर इल्ली साब बिच् जीव रहा है वह अच्छा एंप अच्छे जीव पैदा होंगे यहां दो जो कुष्भू है ईसमें अच्छे जीव पैदा हंग अच्छे अच्छे आप omake और जो बढबू यहां उसमें हमेशा हम इसा घ्रार्ण मिए जो हैए पांच GYNA zijn अच्छे और बुरे को समझने के ही पर हम आप जो है अच्छे बुरे से परे चले गए हमारे दिमाग में ब्लड़ा गया कि स्टील अच्छा है सिंथरिक कपड़े अप जिस कपड़े को पहन के जोगिंग कर रहे हैं वो कपड़े की वेज्टिव है और जब तक प्रस वेज आप से जुड़ा रहे आज तमाम कैंसर हो रहा है अभी चार साल बाद लगबग लगबग जो है 25 लाख लोगों को कैंसर हो जाएगा और अभी भी मैं मैं लगबग 2010 से भारत सरकार का नेशनल ट्रेनर हूँ पंजाब, हर्याना, राजिस्थान मेरे लगातार ट्रेनिंग होते रहते हैं तो यह हम उन परिवारों में गये जहां पांच-पांच व्यक्ति कैंसर से पीड़ी थे ऐसा कुछ खानी रहे हैं लेकिन सब निगेटिव वेप्स का खा रहे हैं आप जो सकर यूज करते उसका वेप्स निगेटिव है चीनी गुड़ का वेप्स पॉजिटिव है आप जो रिफाइंड बस आपका स्वास्त वहीं से ठीक होना सुरू हो जाएगा ठीक है एक मैं डेमो कराता हूं ठीक एक वेक्ति आप नीचे उतर यह जड़े आपको तो डेमो है और कोई नए वेक्ति आजाब परज़ाओ इसको जाचोगे कैसे संजेरों लागे संजेरों पुड़वा इस बात आपको मैंने मेरे यूटीब चैनल पर यह 15 घंटे का पूरा लेक्चर है पूरा और ना कियो हमने जाचा हमने भौतिक मसीनों से भी जाचा मारे पास मसीन है पर मैं आपको एक छोटा से ट्राइल बता रहा हूं दो ट्राइल है जो आप कर सकते हैं कोई भी निगेटिव ची अब इसको करना है प्रियोग तो क्या करेंगे सिंगल है तो नीम का पत्ता मुह में रखी और एक पंदरा लेटर के बाल्टी को उठाए कुरसी में बैठके बराबर हाथ सीधे रखके यदि उठा लेते हुए तो उसका वेप्स पॉजिटिव है वो ताकत दे रही आपको औ जो ताकत खीच रही है वो पॉधा कभी बीमार होगा वो चीज कभी बीमार होंगी मखी मच्छर इली साब बिच्छू केकड़ी यह जितने निगेटिव जी है बीमार निए तो चार तरह की चीजे निगेटिव है एक तो मैटर पेड पॉधे भी है फिर इसके अलावा यह जो है नमक सक्कर जो आप खा रहें रिफाइंड यह भी इसकी एनर्जी निगेटिव है और इसके अलावा कपड़े सिंथेटिक कपड़े इसकी इनर्जी निगेटिव किसी को भी जा सकते हो आप छूके चूओगे तो यहां टच होगा यह मुख में टच करके तो अभी मैं हाथ में टच करके प्रयोग दिखाता हूं मुठी बन करिये और मेरे ताकत को रोकिए अभी मैं हमकी इनकी एनर्जी चेक कर रहे हैं क्या चेक कर रहे हैं अब मैं हाथ को दबा रहा हूं यह रोकेंगे कितने देर मेरे हाथ को रोक रहे हैं यह देखो मैं पूरी ताकत लगा तो उसका वेब पेरो से ताकत खीचेए है। समझ रहे हो। यह अगर सेंथेटीक है तो यह भी ताकत को खीचेएगी। इसलिए हमारे ताकत हमारे अगर वाथ है, हवा गुज गई है, तो भी हमारे सरीन में ताकत कम हो जाएगी। अप्रण जाईएगी। आप आईएगी। आप आईएगी। अजाएगी। मेरे ताकत को रोको, सौ प्रतिस्ट रोको। अभी यह भी जो है बहुत मजेदार नहीं रोक पा रहे। तो थोड़ा रोक रहे। एक पत्ती आप जो है इसको आथ मेरे जो है। आप पत्ती बन करिये। हाथ में रखिये। वैसी रोकिये। मैं ताकत और बढ़ा रहा हूँ। अभी आपको लग रहा है थोड़ इसी ताकत बढ़ गई है। वट्टी तो नहीं रहा है। यह पत्ता वापस दीजे उनको। अब फाइकस लाह हूँ। पाइकस लाहा हूँ। यह पत्ता को आथ पे रखिये। अब प्लक पॉइंट से टच होना चाहिए। यह प्रयोग आप ही कर सकते हैं तो यह जाने के बात यह कोई मेरा ही प्रयोग नहीं। ठीक है हमने हाला हजारों लोगों को सिखाया है और यह मैं इनकी ताकत को भटा रही है अब तक खलियोत में अब जो है चुकि यह पूरी ताकत से उतना हमारे प्रियोग हुए ने इसमें बहुत अच्छा समझ में आएगा लेकिन आपको लग रहा पकड़ने पोरी ताकत बढ़ रही है और इसको पकड़ने से लट रहे है अभी ॉर अच्छे से मैं प्रियोग बताँ गा एक एक मैरी तरय आओ जड़ाओ तोराज बन कर लो को रोको मेरे ताकत, हाँ, रोको, रोकना है पूरी ताकत लगा कि, जो 100% रोक लेगा उसके साथ, ये थोड़ी ताकत में लगा है, लगाया, ये पत्ता को थर्मामेटर जैसे मुह से टच कर लिए, जीप से टच कर लिए, अभी मुह में, मुह भी एक प्लग पॉइंट है, ठीक ह मुठी बंद करिये, रोकिये मेरे ताकत को, रोकिये ताकत को, रोकिये, रोकिये, आरे बॉह आपने है, क्या बात है, इसका वेप्स घटा रहा है, इसका वेपस, उच्छा, अब जितने भी जो है, जैसे आसोख कापिर हमारे यां, लगता है सीधा सीधा चलता है उसके नीचे खड़े हो जाईए उसको मुह में रखिए ताकत घड़े आप बाल्टी का भी प्रयोक कर सकते वैसा आपको खुद ऐसा यह क्या बता रहे हैं यह बता रहे हैं आपके एनर्जी के तरंगों को जिसकी तरंग निगेटिव है वो ता आप जो दीवाल में पैंट लगाते हैं उसकी बदगू होती की खुजबू होती है वो ताकत घटा रहे हैं तो ऐसे 30 35 चीजे मेरे यूटूब चैनल में जाए टी सी बीटी पाट साला आप सब फोन निकालिए इस पे मैंने मेरे धाई अजार से ज्यादा वीडियो से हैं आ आप जो नारीयल पानी जो खाली है उसमें बर्गत की नीचे की मिटी ।ोड़ी रेथ थोड़ी लाल और सफेद मिटी डालके मिक्स करके उसमें भर्दो या केवल बर्गत की नीचे की मिर्टी भर दो एक जो मिर्च लगा दो दो ढ़ाई किलो मिर्च आएगा आप समझ रहें ना बर्गत या बीपल अइसे जो है ऐसे जो है लगबग मैंने छत पर भी रिकार्ड पोड़क्शन लिया उसके भी वीडियो मेरे यूटूब चैनल में अब धिया है और अर्गनिक ağणा नहें अची चीज़े डाल के अगाना है आज आज सब लोग सिंथेटिक चीज़े डाल रहें जहर भी डाल रहें यूरिया डियापी सिंत्येटिक सुब्स इडिशर जहर भी डाल रहें उसके जगह मैने लगबग dos absorbing बनाये हैं जैविक खित एक भी आपको फसल खराब फसल नहीं मिलेगी मेरी यूटूब चैनल में सब हरी कच और बंफर प्रोडक्शन बंफर जबरदस प्रोडक्शन हर फसलों का तो इस तरह से जो है आप सब जो है यूटूब चैनल से ही देखे और इतना ही मेरा है एक प्रयोग और मैं करा देता ठीक है यह प्रयोग है आपके सरीर में पंच महाभूत हैं यह पूरी प्रकरती पंच महाभूत से बनी फाइप एलेमेंट है हां की ना कितने लोग फाइप एलेमेंट जानते हैं अब आप देखे आदे लोगों को पंच महाभूत पता है आदो को पता नहीं जबकि पूरी दुनिया इसी से बनी फाइप एलेमेंट भूमी बोलिए भूमी अगन वायू अगन अगनी निवायू रजब यह दुकली आइप नरेमेंट भागवान ही माता है यह ऑननी पिता है अगर भायू का एक एक पंग हमारे इसमें जाएगा तो एक एक टीस्यो शोट को फॉरान मिलेगा रोज 14 लाग टीस्यो समरे सरीर clotli में ये जूते हैं मुस्स चाओध लाग रोज सोता ही Nak Eleor स्टिस्यों बने यह जरूरी है कि नहीं धिश्यों बनता है प्रोटीन से प्रोटीन से किसे बनता है सब को पता है probiotic protein से ही टिस्योस उतक बनता है अब protein के जो है protein बनता है amino acid से किस से amino acid से तो protein के तीन source है months दाल और दूद मांस में है 56% दाल में 12-18% दूद में 4.7 से 8.7 गाई के दूद में 4.7 और भैस के दूद में ठीक है समझ रहे ना अब यह बताओ बच्चा बड़ा हो रहा है उसको प्रोटीन की ज़्यादा जरूरत पड़ती है तो अभी सबसे आदा प्रोटीन किसमें है दाल में 12-18 दूद में गाय के दूद में 4.7 प्रतिसत प्रोटीन है तो सामाने डाक्टरी भासा में डाक्टर क्या कहेगा संडे हो या मंडे क्योंकि उसमें प्रोटीन कितना है पर यहां से भारत का विज्ञान शुरू होता है आप अगर दूद को दही बना और दही को मक्षन बना तो उसमें 60% प्रोटीन कितना परसेंट साथ परसेंट अब अगर मांस अगर फरमंट होगा और अमीनॅ कशन में कनवर्ड होगा तो उसका सवद करवा होगा और उसमें दुर्गंद affirm की सुगन्द तो मांस की उर्जा मांस की तरंग निगेटिव है और मखनगर फर्मंट होगा तो उसमें सुगंद आएगा कि दुर्गंद तो मांस की उर्जा पॉजेटिव है उसकी तरंग क्या है उसमें खुसबू आएगी और वो जो है स्वाद में मीठा होगा तो आप आपके सरीर में कौन सा टिस्यूस बनाना चाहते खुसबू खुसबू और जो है मिठास वाला की बदबू और कड़वा वाला दोनों में प्रोटीन बनेगा दोनों में बाहुवली बनेंगे बस मांस वाला फर्मंट हो करके और बदबू बनेगा वो तामसिक सरीर कहलाएगा उसके अंदर उर्जा जाएगी तो लोब, क्रोध, मो, मद, अहंकर व्याभीच और अगर मखन से बना हुआ प्रोटीन होगा तो वो सात्विक होगा इसलिए भगवान क्रस्ण भी बाहुवली बने क्या खाके बने भारत का विज्ञान है क्योंकि तरंगों की दुनिया सब कुछ है आप सात्विक भोजन करेंगे सात्विक शरीर बनेगा मैं एक जो है इसका आपको जो है इसके भी मैंने यूटूब में डेमो है आप तो पक्का और उर्जा आधारित जीवन ही भारत ने रिशी मिनियों ने जितने बना एतिवार वो उर्जा आधारित मेरा केलेंडर भी निकलता है क्रशी पंचांग बुलाईए किस तिथी में क सब्सक्राइए चीज निगेटी होती है उसमें है तो वेबसाइट से बुला लेंगे वापस में आता हूं पंच महाभूतों पर यह फाइप एलिमेंट घूमी एक प्रतिसत होना ची हमारे सरीर में गगन वायू प्रतिसत और जो है मतलब गगन तत्व आठ प्रतिसत वायू जैसा ब्रह्मांड हमें अगर पिंड है तो हमारी धर्ति हमारा ब्रह्मांड है तो धर्ति में पानी है सत्तर प्रतिसत हमारे सरीर में होना ची जिसमें पानी कम उसके होट सूख जाते हैं जिनमें अगनी कम हैं अगनी 32 डिगरी होना ची हम सब कफज हैं तो हमारी आखे सफे नीन्द बहुत आएगी कफ हो गए तो अब इसको बढ़ाना है तो पंच महाभूतों के विज्ञान को समझना पड़ेगा कि भूमी तत्व एक प्रतिसत याने सारे माइक्रोनेटिंड गगन तत्व प्रतिसत याने उपवास करना पड़ेगा फिर वायू तत्व 21 प्रतिसत हवा ज्यादा खानी है हम रोज 500 किलो हवा खाते हैं और पास साथ लेटर पानी पीते और एक किलो भोजन करते हैं हमने हमारे घरों की खिडकी छोटी कर दी ऐसी लंब बेड्रूम और जो एसी लगा के हवा के लिए रोका तो वहां तुलसी का पौधा रखी रात में घी का दीपक जलाईए नहीं जला सकते तो घी चुपड़ के कंडे जलाईए घी चुपड़ा हुआ देशी घी के जुपड़ा हुआ कंडे में एथली नॉकसाइड प्रॉप तो एक तामे के पात्र में या कांसे के पात्र में पानी डालके फूल रख दीजिए फिर सोईए उस दिन सुकून की नीद आईगे आपको क्योंकि राद भर फूलों की खुसबू उस जल के साथ निकल रही है ठीक है तो इस तरह से अभी पानी की कमी है तुलसी का काड़ा पीके दीजिए 15 दिन पीजिए जैसे अभी हम खुब प्यास लगती पानी पी रहे यूरिन जा रहे पानी पी यूरिन आपके माइट्रो का इंड्रिया में पानी नहीं पूछ रहा है इसलिए बार-बार पानी मांग रहा है शरीर यदि शरीर को पानी की पूर्ती हो जाए तो मांगेगा क्या आप केवल साथ दिन तुलसी का काड़ा पीजिए रव्यार छोड़के तुलसी पत्ता 15-20 तोड़िए और एक लिटर पानी में उबालिए मिल्टन के बॉटल में रखिए गरम और एक एक कप पीजिए फिर देखिए आपका पानी क्या प्यास बुच जा साती है उस समय दो मिनट का हवन करना है यह पूजा नहीं है टोटल विज्ञान है भगवान परसुराम ने इसको विक्सित किया है एक तांबे का पात्र उसमें कंडे जमाई है ठीक है दस मिट पहले जलाई है सूर्योदय के दस मिट पहले और फिर क्या करना है जह दो मिनट बचे तो घी चावल चुपड़ के दो आहूती उसमें देना है दो मंत्रों के साथ उसके लिए एक एप बनाया है राइट टाइम पे करने के लिए एस ओ यूएल सोल और्गनिक फार्म फार्मिंग एप को डाउनलोड कीजिए उसमें टाइम मिलेगा आपको आपके घर का ट परसेंट ऑक्सीजन है यह साथ दिन पीजिए पेट का गैस खतम हो जाएगा और पेट अंदर जाना शुरू हो जाएगा एकदम अच्छी नीद आएगी और अच्छा करना है माइंड में जो है गैस भुज गया जिसको बोलते हैं माइंड में आ गया ठीक है घुटनों में गया कमर में आ गया तो इसमें फिटकर ही डाल दीजिए और थोड़ी देर घुमाईए बस फिटकर ही अलग कर दो इसको च्छान के पीओ और लाम मिलेगा 15 मिनट में भूक लग जाई और अच्छा करना हो तो अमरूद लीजिए 3 किलो 1 किलो जो है सहेद और 10 लीटर पानी म 10-10 ml पीजिए यह प्रोबायोटिक बेक्टेरिया है प्रोबायोटिक प्रोटीन है इसमें 10-10 ml आपको दिन में 20-25 दकारे आएंगी दकार समझ रहे हैं 20-25 पूरा गैस निकलना शुरूगा एक मेना पीजिए घुटने का इसका पूरा गैस निकल जाएगा अब घुटने का कमर का गैस निकल गया आपकी कौन से दर्दर ठीक हो गया गठवा साइटी का माइगरेंट ठीक हो गया तो यह जो है हमारी इस प्रकरती में अणू और जीवानू मैंने अगनी होत्र भस्मा आपको देखे अणू दिया और जिसमें 52 परसें और जैवरसैन इस फार्मूले का नाम क्या है जो अमरूत का बनाएं जैवरसैन यह पीजे एक किसी भी फल का बना एक बार पीके तो देखिए हमारे पेट में बैक्टेरिया होते यह गट्स बैक्टेरिया एक आस्ट्रेलिया का वेग्यानी केवल मुझसे मिलने आया क्या आपने ऐसे कौन से बैक्टेरिया हमने का मैंने कोई लेप से नहीं लिया मैंने इसमें कोई बैक्टेरिया मिलाए क्या लेकिन जब वो अमरूत जो है डिकंपोगा तो अपने आप बैक्टेरिया आजाएगा इस प्रकर्ति में जहां जैसी उर्जह होती वहां वैसे अनू और फिर वैसे जीवानू आजाते है हमने जीवाणू नहीं डाला इसमें डाला क्या पर इसकी जाच करिए इसमें जो है एक ग्राम में कम से कम तीन करोड तक जीवाणू है दो अरब तक होते हैं लेब रिपोर्ट हमारे पास तो अभी देखिए आप अमरूत का जैवरासैन बनाने में कोई दिक्कत है फूलों को सिंथेटिक कपड़े छोड़िये नमक छोड़िये साबुन छोड़िये साबुन भी नहीं किसी है चमणी सूब जाती है यह जो अमरूत का जैवरासैन बना इसी से इसनान करिए नीबू का जैवरासैन बनाए एक किलो गुड तीन किलो नीबू काटके और दस लिटर पानी उसका पाच एमेल बालों में डालिए सेंपू से ज्यादा बाल जो है मुलायम बन जाते हैं सेंपू से ज्यादा कपड़े दुलिए उससे तो आप भारत की जो प्राचीन विज्ञान है उस पे जाए बहुत ज्यादा चर्चा करूंगा निए फाइप एलेमेंट पर भी काफी लंबा चर्चा है आप सब अपना फोन उठाईए और टी सी बीटी पार्ट साला निकालिए फोन मेरे यूटूब चैनल है जरूर जाईए देखिए ठीक है मैं पूरे देजबर में प्रवास करता हूं परसो जोदपूर में था फिर कल दिल्ली था आज यहां जो है आप सब उसे चर्चा करने का उसर मिल गया और केवल जब यह ग्यान मिला तो हमारा कामी है देश बर में जाना बताना अभी 38 फसलों का रिकार्ट पोड़क्शन है छट पे भी खेती करिए और आपका जीवन सेली भी ठीक करिए जॉगिंग करने से आपके शरीर में केवल पॉइंट क्योंकि निगेटिव चीज खा रहे हुआ तो निगेटिव चीजे जो है इनसे बचना ही पहला काम है पंच महभूतों के सरण में जाना दूसरा काम है और फिर इस्वर के सरण में जाना तीसरा काम है मैंने कल साक्षात इनको पानी से बात करना सिखाया हां की ना पानी से ब सब सुन रहे हैं क्योंकि मेरी आवाज में भी तरंग है और पॉजिटिव तरंग है सब को अच्छा लगेगा चलिए बहुत बहुत धन्यवाद इन दोनों को बहुत-बहुत सुक्काम ने इनके लिए जोरदार का लिया बजाई मैं आपको हवा पानी से बात करना पंच महभूतों को आपके सरीन में सुद्ध और सजीव करना सिखाए जाओंगा तक मेरा प्रवास तक मेरा यूटूब चैनल देख की रखिए देखेंगे भारत माता की जै जै श्री राम